एक जंगल के पास दो भाई रहते थे। छोटा भाई बहुत दयालु और मेहनती था, वहीं बड़ा भाई बहुत लालची और मतलबी था। वह छोटे भाई के खाना छीनकर खा लेता था। एक दिन बड़ा भाई लकड़ी काटने के लिए जंगल में गया। वह जंगल के बहुत अंदर चला गया और वह एक पेड़ को काटने के लिए जब आगे बढ़ा, वह पेड़ को काटने ही वाला था कि पेड़ ने बोला।
कृपया मुझे मत काटो, मैं एक जादुई पेड़ हूँ। अगर तुम मुझे नहीं काटोगे तो मैं तुझे एक सोने का फल दूँगा।
बड़ा भाई मान गया, लेकिन जब जादुई पेड़ ने उसे सोने का एक फल दिया तो वो सोचने लगा कि इस पेड़ के पास तो बहुत ढेर सारे सोने का फल होंगे, लेकिन मुझे ये बस एक ही फल दे रहा है। लालच ने उसे जकड़ लिया था। उसने पेड़ को धमकी दी, अगर तुम मुझे और सोने का फल नहीं दिया तो मैं तुझे जड़ से ही काट दूँगा। जादुई पेड़ को बहुत गुस्सा आ गया और उसने अपनी जादुई शक्ति से बहुत जोर से मारा और बहुत छोटी छोटी सारी सुइयाँ उसके ऊपर फेंक दी। इतनी सारी सुइयाँ उसके शरीर में चुभ गया तो बड़ा भाई दर्द से कहरते हुए जमीन पर गिर गया। कुछ समय बीत गए, सूरज डूबने लगा। बड़ा भाई घर नहीं आया तो छोटा भाई चिंतित हो गया। छोटा भाई अपने बड़े भाई के तलाश में जंगल की ओर निकल गया। काफी तलाश करने के बाद उसने देखा कि बड़ा भाई एक जादुई पेड़ के नीचे जमीन पर गिरा हुआ है, जिनकी त्वचा में सैकड़ों सुइयां फंसी हुई है। वह तेजी से जादुई पेड़ के नीचे अपने बड़े भाई के पास गया। बड़े भाई दर्द से बहुत परेशान थे। उस हालत में छोटे भाई ने अपने बड़े भाई को देखकर उसके आंखों में पानी आ गया। उसने धीरे धीरे सारी सुइयां निकाल दी। सारी सुइयां निकल जाने के बाद बड़े भाई को बहुत आराम मिली। बड़े भाई अपने छोटे भाई और जादुई पेड़ के साथ दुर्व्यवहार करने के लिए माफी मांगी और आगे से सभी के साथ अच्छा व्यवहार करने का वादा किया। छोटा भाई तो था ही दयालु, वह अपने बड़े भाई को पहले से ही माफ कर चुका था और जादुई पेड़ ने भी बड़े भाई को हृदय में परिवर्तन देखा।
मैं तुम्हें माफ़ करता हूँ, पर आगे से तुम ऐसा व्यवहार मत करना। और तुम दोनों भाई ये फल ले लो और सुखी से अपना जीवन बिताओ।
पेड़ ने उन दोनों भाइयों को बहुत सारे फल दिए और वे दोनों भाई फल लेकर अपना घर चले गए और खुशी खुशी अपना जीवन बिताने लगे।